ये वीडियो उनके लिए है जिनको इनरोलमेंट के लिए LMS सिस्टम में Enrol होने में प्रॉब्लम हो रही है, वो भी python ka chilla 2024 के कोर्स के लिए। आप गूगल पे जाएं, यहाँ पे लिखें codanics dot com. Codanics dot com लिखने के बाद codanics dot com पे चले जाएं, यहाँ पे कोर्सेज में चले जाएं। कोर्सेज में जाने के बाद ये python ka chilla आपके सामने आ जाएगा, इसमें आपने Enrol करवाना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, you have to actually register now पे क्लिक करना है आपने, ताकि आपका नया आईडी बन जाए। अगर आप codanics की website पे ऑलरेडी रजिस्टर हैं तो आपको रजिस्टर नाउ पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे अपनी इन्फॉर्मेशन लिखनी है and you have to add all the information, फिर रजिस्टर रजिस्टर पे क्लिक कर देना, ठीक है। मेरे पास ऑलरेडी इसकी रजिस्ट्रेशन हुई पड़ी है और मैंने एक अकाउंट बनाया है जिससे मैं क्या करूँगा, यहाँ से लॉगिन करूँगा। आप यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करके इसमें लॉगिन भी कर सकते हैं और ये मेरी आईडी है, मैं यहाँ पे लॉगिन करके साइन इन कर लेता हूँ। जैसे मेरे पास अकाउंट है तो मैंने साइन इन कर लिया। आप में से काफ़ी लोगों के पास साइन इन नहीं होगा क्योंकि आपका अकाउंट नहीं है, so you have to register for the website. अच्छा, करने के बाद ये इस तरीके से आपका डैशबोर्ड आता है और ये राइट साइड पे आपके पास डैशबोर्ड है, प्रोफाइल है, enrolled courses and there are many other things. आप Enrolled courses पे क्लिक करें, यहाँ पे आपके जितने भी कोर्सेज हैं वो आ जाएंगे। मेरे पास इस वक्त Enrol कोर्स ये वाला है, तो मैं अगेन कोर्सेज पे जाता हूँ। मैंने करना है इस कोर्स को Enrol, Python ka chilla 2024। तो मैंने क्या किया है, इसको पहले ही ऐड टू कार्ट कर लिया यहाँ से, ठीक है। तो ये मेरे कार्ट में मौजूद है। अगर मैं यहाँ पे व्यू कार्ट करूँ तो ये मेरे पास कोर्स ऑलरेडी मौजूद है इसके अंदर। मैं इसको रिमूव करता हूँ और मैं वापस जाता हूँ कोर्सेज पे। कोर्सेज पे जाने के बाद इस पर क्लिक करता हूँ तो आपके सामने, सॉरी ये सही तरीके से रिमूव नहीं हुआ, I will do it again, now it's removed I think, let's see. ये मेरे पास एक कोर्स है और मैं इसको ऐड टू कार्ट कर लेता हूँ। बल्कि मैं इसके दोबारा से इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जाता हूँ एंड ये व्यू कार्ट, मेरे ख्याल से इसकी कुकीज़ का इशू आ रहा है, समटाइम्स it happens. तो आपने बाय the way यहाँ पे ऐड टू कार्ट पे क्लिक कर देना, ठीक है। सो मेरे पास यहाँ पे ऐड टू कार्ट होगा, लेकिन ऑफ कोर्स क्योंकि ये कुकीज़ का इशू आ रहा है, मैं यहाँ पे ऐड टू कार्ट पे क्लिक कर देता हूँ तो ये मेरे पास कार्ट में चला गया। व्यू कार्ट पे जाता हूँ, अब you will see कि यहाँ पे प्राइस आ रही है। अगर आपने पहले रजिस्टर करवा लिया हुआ है तो इस कोर्स का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो कुछ इस तरीके से ओपन होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ और आपने वो फिल करके रजिस्टर करवाना है। For example here you go, ये है रजिस्ट्रेशन फॉर्म, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जितनी भी फीस और बाकी चीज़ें यहाँ पे रिक्वायर की गई हैं आपने वो फिल करके हमें रसीद भेज देनी है। And then you have to proceed to checkout. आपने कुछ भी पे नहीं करना यहाँ पे, आपने सिर्फ इस फॉर्म पे पे करना है। And then you have to proceed to checkout. जब आप प्रोसीड टू चेकआउट करेंगे तो फ़ौरन आपके पास यहाँ पे कुछ चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, कुछ चीज़ें ऑप्शनल हैं, तो आपने इस तरीके से उनको फिल कर देना और ईमेल एड्रेस वो देना है जो आपने इसी Python के चिल्ले के फॉर्म के अंदर दिया था। जैसे आप वो देंगे, यहाँ पे वो सारी डिटेल लिखेंगे, आप यहाँ पे एग्री पे क्लिक करेंगे एंड कंप्लीट पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप ये कंप्लीट पेमेंट पे क्लिक करेंगे, you will see कि आपके पास ये आ जाएगा कि thank you, your order has been received. तो आपका ऑर्डर नंबर है ये, तो आपने ये वाला order number paid at codanics dot com पे अपनी रसीद के साथ भेजना है जो आपने इस फॉर्म में फिल करके अपलोड की थी। ये तीन चीज़ें, ऑर्डर नंबर और ये वाली चीज़ आपने हमें कहाँ पे भेजनी है, मैंने जैसे आपको बता दिया। ऑफ कोर्स यहाँ पे बाकी डिटेल्स भी आपके पास आ रही होंगी, but these two things plus the receipt is important. जैसे वो मेरे पास आएंगी मैं वहाँ से अप्रूव कर दूंगा इसे, और अप्रूव करने के फ़ौरन बाद आपके पास डिटेल आ जाएगी कि जनाब आपका कोर्स जो है वो आपके पास इनरोल हो चुका है। अब इसकी एक बेहतरीन एग्जांपल ये है कि मैं भी जाता हूँ और वहाँ से अपने website से जाके इसे अप्रूव करके आपको दिखाता हूँ कि जब अप्रूव होगा तो आपको ये किस तरीके से website के ऊपर ही अपडेट हो जाएगा। मैं यहाँ पे क्लिक करके अपने पास इसको अप्रूव करता हूँ। Just give me one second. Approval की मैं ऑफकोर्स आपको नहीं दिखा सकता कि किस तरीके से अप्रूव हुआ है, बट जैसे मैं इसे अप्रूव करूँगा मैं कोर्सेज पे जाता हूँ। कोर्सेज पे जाने के बाद python ka chilla पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे इनरोल्ड कोर्सेज में आता हूँ। इनरोल्ड कोर्सेज में आपके पास ये अब कोर्स नज़र नहीं आ रहा कोई भी, क्योंकि अभी तक वो अपडेट नहीं हुआ। उसकी रीज़न ये है कि आपको ईमेल जाता है जब आप उस कोर्स के अंदर जो है वो एक्सेप्ट हो जाते हैं, ठीक है। So let me check the email और उस पर मैं क्लिक करके देखता हूँ कि अगर मेरा कोर्स ओके हो गया कि नहीं। यहाँ से मेरे पास ओके हो चुका है, तो मैं दोबारा से उस कोर्स में जाता हूँ एंड एक्टिव कोर्सेज मेरे पास ये हैं। ये देखें जी, मेरे पास अपडेट हो चुका है, python ka chilla मेरे पास आ चुका है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये व्यू कार्ट करने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज ये ऑलरेडी मैं इस कोर्स के अंदर इनरोल हूँ और ये मेरे इनरोल्ड कोर्सेज में शो हो रहा है। You just need to wait a bit. अक्सर औकात आपको थोड़ा सा ज़्यादा वेट करना पड़ता है, अक्सर औकात थोड़ा सा कम वेट करना पड़ता है, एंड देन आपके पास ये इनरोल्ड कोर्सेज आ जाते हैं, फिर एक्टिव कोर्सेज आ जाते हैं और उसकी बेस पे आप स्टार्ट लर्निंग पे यहाँ से क्लिक करेंगे और ये आपके पास ये इस तरीके से कोर्स स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आपने वन बाय वन करके ये LMS की वीडियोस देखते जाना है, लेक्चर सुनते जाना है। यहाँ पे आपके पास सारे का सारा कुछ ओपन हो गया, जितने भी लेक्चर्स हैं आप इस लेक्चर पे क्लिक करेंगे तो ये वाला लेक्चर आ जाएगा और इसके नीचे ही यहाँ पे आप क्वेश्चन आंसर भी कर सकते हैं and then you can also comment on this thing. और कुछ चीज़ें सिर्फ और सिर्फ पेड लोगों के लिए अवेलेबल है, बाकी पहले पांच क्लासेस जो हैं वो सभी के लिए अवेलेबल होंगी। अब आप यहाँ पे अगर चेक करें काफ़ी लोगों के आपके पास कमेंट्स भी आए होंगे and we are going to deal with those things as well. अगर आप चेक करें तो हमने जितने भी लेक्चर्स हैं यहाँ पे आपके पास इस तरीके से आते जाएंगे। जैसे आप कंप्लीट करेंगे मार्क एज कंप्लीट पे क्लिक करके आगे प्रोसीड कर लेंगे। तो इस प्रोसीजर को फॉलो करें और इस कोर्स के LMS सिस्टम में ज़रूर इनरोल हों अगर आपने रजिस्टर करवा दिया हुआ है। इस प्रोसीजर को फॉलो करते हुए अगर आपको फिर भी कोई इशू आ रहा है then you can contact us at info at codanics dot com. एक मसला सभी का ये होता है कि वो मोबाइल पे इसको इनरोल करने बैठे हुए हैं, भाई पीसी यूज़ कर लें, आपसे रिक्वेस्ट है। See you in the next one. अल्लाह हाफिज़।